हे गाईज कैसे आप सब्सक्राइब आज की वीडियो में आपको यह दिखेना वाला हूँ कि आप अपने रेड्मी नोट 4 पर अपने मेरी चैनल अबी तेक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें लिजी तो चलिए फ्रेंज स्टार्ट करते हैं वीडियो तो सबसे पिले दोस्तों यहां पर मैं आपको दिखा देता हूँ रेड्मी नोट 4 पर MIUI 11 को मैंने इंस्टोल कर लिया है यह दोस्तों ओफिसियल अपडेट नहीं है यह एक GSI मेंजे जिसको आप अपने मोबल पर इंस्टोल कर सकते है तो यहां पर आपको 9.9.9 MIUI कवर्जन मिल रहा है साथ यसाथ दोस्तों यह Android Pi-based ROM है तो सबसे पहले इसको करने के लिए आप को कुछ फाईले को डाउनलोड करना पड़ेगा जिसके लिंक्स वगयर आपको description में मिल जाएंगी तो इन तीनो फाईलो को आपने डाउनलोड कर लेना है बस दोस्तों आपको इतना ही करना है और आपको simply अपना जो डेटा है उसको backup करके अपना जो phone है उसको reboot to recovery कर देना ह तो यहां पर मैं Orange Fox Recovery को यूज़ कर रहा हूं आच चाहे तो कोई सी भी Dribble Supported Recovery को यूज़ कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको यहां पर क्या करना है आपको वाइप के क्लिक करना है यहां पर Delvix System Data and सभी को अपने वाइप कर देना है यहां पर दोस्तों आपको ख्याल रखना कि Internal Storage को आपने वाइप निकरना वरना आपका सारा डेट हो चला जाएगा तो इतना हो जाने के बाद अभी आपको क्या करना है अभी हमने वेंडर की जो फाइल है उसको सबसे पहले इंस्टोल कर लेना है तो यह मीडो वाली जो सबसे पहली फाइल है उसको आपने यहां से इंस्टोल कर लेना है जैसे ही यह इंस्टोल हो जाता है उसके बाद आपको दूसरी फाइलों को इंस्टोल करना रहेगा तो ये फाइल इंस्टोल होगी अभी आपको क्या करना अभी आपको GSI फाइल है उसको सिस्टम पार्टिशन के अंदर इसको फ्लेश कर देना है अगर दुस्तों आपके पास Redmi Note 4 नहीं है और दूसरा मोबाल है और फिर भी आप MIUI 11 को इंस्टोल करना चाते है तो उसकी भी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी कैसे आपको MIUI 11 को दूसरे डिवाइस में फ्लेश कर सकते हैं तो फिलाल के लिए दोस्तों जैसे ही यह सिस्टम इमेज जो फ्लेश हो जाती है आपको जो प्रीसरी फाइल परमिश यूर की उसको भी फ्लेश कर देना है तो यहां पर GSI में जो भी एंस्टोल हो गई है अभी आपको यहां पर परमिश यूर की जो V5 फाइल इसको भी यह से इंस्ट्रूड कर देना है जैसे ही दोस्तों यह इंस्ट्रूड हो जाती आपको अपना जो सिस्टम है उसको रिबूट कर देना है और यहाँ पर अगर आपको कुछ भी समद नहीं आ रहा तो आप मुझे कमेंट सेक्षन में बता सकते हैं कि आपकी प्रोब्लम क्या है तो पर में आपको जो भी आपकी problem होगी उसका solution बता दूँगा तो यहाँ पर फिलाल के लिए आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी ऐसी एक error आएगी उसको आपने इग्नोर कर देना है और यहाँ पर reboot system कर देना है तो reboot system हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर 10 से 15 second के बाद ही mix का boot animation आज जाएगा और आपकी जो mobile की brightness हो थोड़ी सी डाउन हो जाएगी पर यहाँ पर कोई भी डरने वाली बात नहीं है simply आपको 5-6 मीट वेट कर लेना है यह अपने आप भी open हो जाएगा तो यहाँ पर आपको mix का boot animation आप देखे सकते यहाँ पर आ गया है तो अभी आपको 5-6 मीट वेट कर लेना है अगर यहाँ पर mix का animation नहीं आ रहा बूट animation कोई भी यहाँ पर नहीं आ रहा तो इसका मतलब यह है कि आपने यह step जो हो ठीक तर से follow नहीं किया तो आपको उसको वापस से दोरा लेना है तो यहाँ पर आप देखे सकते brightness से वो पूरी कम हो जाएगी पर जैसे यह restart होगा और boot up हो जाएगा यह अपने आपी ठीक हो जाएगा तो यहाँ पर Mio 11 है वो successfully install हो गई है अभी आपको क्या करना है सबसे पहले हमारी जो लेंग्वेज है उसको change कर लेना है क्यूंकि यह boot up हो जाने के बाद default Chinese में चला जाता है तो इस तरह से आपको यहाँ पर कुछ English लेंग्वेज है उसको select कर लेना है उसके बाद आपको सा यूज करने में आसानी होगी तो इस तरह से दोस्तों आप अपने Redmi Note 4 पर Mio 11 को install कर सकते है अगर दोस्तों आपको कोई भी मेरी बात समद नहीं आ रही इस वीडियो के दोरान या फिर आपके कोई भी सवाल है तो आप मुझे comment section में बता सकते है तो बस दोस्तों आज का आप शस्तों आप लिच्ट कर सकते हैं झाल है झाल ह sì आप लोस्तों आपके को च्सरागिक दोस्तों कपा मुझे जाता सकते हैं समय स्य allora